हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं यूपी ट्रिपल एससी का जो है एक नया विज्ञापन यहाँ पे आ चुका है राजस्व लेखापाल भर्ती के बारे में। राजस्व लेखापाल मुख्य परीक्षा का जो है Notification जारी कर दिया गया है 5 जनवरी 2022 को, और इसका जो ऑनलाइन स्टार्ट होने वाला है वो 7 तारीख से ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएंगे। कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है इसके रिगार्डिंग मैं जो है वीडियो ला दूंगा 7 तारीख को, जैसे इसका लिंक एक्टिवेट होता है। फिलहाल इस वीडियो में जानेंगे इसमें कौन अप्लाई कर सकता है। इसमें 12वीं पास बोला गया है, नो डाउट आप 12वीं पास है तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसमें एक टर्म कंडीशन है कि इसमें कौन अप्लाई कर सकता है वो हम यहाँ पे समझेंगे। इसका लास्ट डेट क्या है, application fee क्या है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, पूरी इंफॉर्मेशन हम इस वीडियो में जानने वाले हैं UP Lekhpal भर्ती के बारे में। तो वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक बने रहिएगा। मेरा नाम है दिलीप और आप देख रहे हैं DS helping forever YouTube channel. दोस्तों अगर आपको वैकेंसी रिलेटेड जानकारी चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को भी दबाएं, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये जो इसका Official Website है यूपी ट्रिपल एस सी का, Uttar Pradesh subordinate service selection commission, और यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको एक विज्ञापन मिल जाएगा जो कि यहाँ पे लिखा गया है कि आयोग के विज्ञापन संख्या परीक्षा जीरो वन स्लैश दो हजार बाईस राजस्व लेखापाल मुख्य परीक्षा का यहाँ पे जो Notification निकाला गया है। मुख्य परीक्षा यानी फ्रेंड्स इसका प्री प्री मतलब जो है प्रिलिमिनरी एग्जाम इसका पहले ही हो चुका है। जो बच्चे प्रिलिमिनरी एग्जाम क्वालिफाई हैं, जिनका स्कोर बना हुआ है, जो कि 28/10/2021 को इसका Result आया था, और जो लोग इसमें भाग लिए थे जिनका यहाँ पे Result बना है, स्कोर कार्ड और डाउनलोड किए हुए हैं, वही लोग यहाँ पे UP Lekhpal के लिए फॉर्म को अप्लाई करेंगे, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ी अपडेट है इसमें eligibility को लेकर। 12वीं पास चाहिए ही चाहिए, लेकिन इसके अलावा आपको जो है प्री एग्जाम अपीयर हो और प्री एग्जाम में आपने फॉर्म भरा है और इसका एग्जाम अपीयर किए हो तो ही आप यहाँ फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके पहले एक एग्जाम जो है कंडक्ट किया गया था अक्टूबर में, सॉरी अक्टूबर में इसका Result आया था, इसके पहले एग्जाम हुए थे, उसमें अगर आपने भाग लिया था, आवेदन करा था, आपका Result बना था, वही लोग यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो अब मेंस के लिए यहाँ पे Notification निकाला गया है, पहले ही एक फिल्टर लगा के सबको छांट लिया गया है। मेंस के लिए यहाँ पे जो है अब ये वैकेंसी निकाली गई है। अब देखिए बोला गया कि 7 तारीख से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे ऑनलाइन और 28 जनवरी 2022 तक फॉर्म को अप्लाई करेंगे। कुछ कोई भी चीज आपको संशोधन करना है, एडिट करना है तो 4 फरवरी 2022 तक आप जो है संशोधन कर सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, आप क्लिक करके जो है डायरेक्ट इस Notification को डाउनलोड करके प्रिंट कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपको जो है सारी इंफॉर्मेशन बताई गई है। इसमें बताया गया कि राजस्व लेखापाल मुख्य परीक्षा हेतु अभ्यर्थियों की शॉर्ट लिस्टिंग उनके प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 में जो हुए थे उसके स्कोर के आधार पर ही की जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे साफ साफ जो है जानकारी बताई जा रही है। यहाँ पे फ्रेंड्स बताया गया है कि ये जो वैकेंसी है फ्रेंड्स राजस्व लेखापाल मुख्य परीक्षा के अंतर्गत राजस्व परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ के नियंत्रणाधीन 8085 राजस्व लेखापाल के पदों पर यहाँ पे चयन हेतु भारत के नागरिकों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। अब यहाँ फ्रेंड्स बताया गया है कि आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों के लिए आवश्यक सूचना क्या है। यहाँ बोला गया कि आप जो ऑनलाइन एप्लीकेशन सिस्टम के माध्यम से ही इस वेबसाइट के माध्यम से जो है आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। आवेदन की प्रक्रिया बताई गई है कि आप जो है यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन ही करेंगे और यहाँ पे सबसे पहले आप जो है इसमें जो भी विज्ञापन है, जो भी इंफॉर्मेशन आप उसको अच्छे से भली भांति समझेंगे। अब यहाँ बोला गया है कि व्यक्तिगत विवरण के साथ आप जो है अपनी जानकारी को भर के और लॉगिन करेंगे, जिसमें बोला गया कि आप अपना जन्मतिथि, रजिस्ट्रेशन नंबर, लिंग, उत्तर प्रदेश का मूल निवासी, श्रेणी, ये सब जैसे आप चूज करेंगे और लॉगिन करेंगे तो आप लॉगिन हो जाएंगे, या आप ओटी के माध्यम, ओटीपी के माध्यम से भी आप यहाँ पे लॉगिन हो सकते हैं। मतलब ये कि जब आपने प्रारंभिक परीक्षा जो क्वालिफाई किए थे 2021 में, उसमें जो आपने रजिस्ट्रेशन नंबर और जो आपने ईमेल आईडी डाला था वो आप लिख के जो है ओटीपी उस पर जाएगा, फिर भी आप लॉगिन हो सकते हैं। तो दोनों माध्यम से आप जो है लॉगिन कर सकते हैं अगर आप प्री एग्जाम दिए हुए थे यूपी ट्रिपल एस सी का। तो जैसे फ्रेंड्स आप लॉगिन होते हैं आपकी सारी जानकारी आ जाती है, जैसे कि आपने जो प्रारंभिक परीक्षा में जो आपने भरा था, जैसे कि आपका नाम, पिता का नाम, आपका निवासी, श्रेणी, क्षैतिज आरक्षण, संबंधित जन्मतिथि, लिंग, वैवाहिक स्थिति, संपूर्ण हेतु मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, सब जानकारी आपकी प्रदर्शित हो जाती है। और उसके बाद से आपको यस नो में यस करके आपको वेरिफिकेशन कोड भर के आगे जो है अपना फोटो सिग्नेचर अपलोड करना होता है और सबमिट करना होता है। तो ये सारे डिटेल्स है यहाँ पे फॉर्म भरने का। बहुत ही आसान है फॉर्म भरना। अगर मुझे कोई कैंडिडेट्स मिलता है यूपी ट्रिपल एस सी का फॉर्म भरा हुआ है तो मैं जो है एक अलग से वीडियो ला दूंगा। अब इसमें जो है application fee आपको ट्वेंटी फाइव रुपीज देना होगा फॉर्म फिल करने के लिए, जो आप debit card, credit card, net banking के माध्यम से आप यहाँ पे जमा कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे ट्वेंटी फाइव रुपीज का यहाँ पे सबको शुल्क देना होगा, भले वो S C, S T, OBC, general किसी भी कैटेगरी से वो आता हो। बाकी आप एसबीआई चालान के माध्यम से भी यहाँ पे पेमेंट को जमा कर सकते हैं। जब आपका फाइनल सबमिट हो जाएगा तब आपको जो है प्रिंट आउट ले लेना है एप्लीकेशन डैशबोर्ड में जाके, और यहाँ पे आपको आवेदन में संशोधन भी कर सकते हैं। अगर आपको कोई गलती हो गई है तो आप जो है 4 फरवरी 2022 तक जो है आप इसमें कुछ संशोधन कर सकते हैं, अगर आपने फॉर्म भरते वक्त कोई भी गलती कर दिया है। बाकी यहाँ पे विभाग की जानकारी बताई गई है कि जो राजस्व परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ विभाग है, इस विभाग की वैकेंसी है और पद का नाम लेखापाल है। सैलरी देख सकते हैं और यहाँ पे एज बताई गई है 1840 वर्ष की एज है, तो आप यहाँ पे आवेदन दे सकते हैं। अनारक्षित के लिए कितना सीट है, अनुसूचित जाति के लिए कितना है, अनुसूचित जनजाति के लिए एक सौ बावन है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए इक्कीस सौ चौहत्तर पोस्ट है। आर्थिक रूप से जो कमजोर ईडब्ल्यूएस होते हैं सात सौ अंठानवे है। कुल पद यहाँ पे आठ हजार पचासी पद यहाँ पे रहने वाले हैं। तो फ्रेंड्स ये वैकेंसी वही लोग आवेदन करेंगे जिन्होंने प्री एग्जाम ऑलरेडी क्वालिफाई किया हुआ है, वही यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। बाकी और भी यहाँ पे हिंदी में जानकारी बताई गई है, आप यहाँ पे एक बार जरूर पढ़ लेंगे। और बाकी यहाँ पे अर्हता, शैक्षणिक योग्यता यहाँ पे मैंने आपको बताया ही। बाकी यहाँ पे भी बताया गया है कि अगर आप लेखपाल के लिए आवेदन देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे उत्तर प्रदेश की इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा इसके समकक्ष कक्ष मान्यता प्राप्त कोई अन्य परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है। मतलब बारहवीं पास अगर आप किसी भी बोर्ड से आप पढ़ाई किए हुए हैं जो मान्यता प्राप्त है तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे अधिमानी अर्हता बोला गया कि अन्य बातों के समान होने पर ऐसे अभ्यर्थियों को सीधी भर्ती के मामले में अधिमान दिया जाएगा, जैसे कि प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक वो सेवा की हो और राष्ट्रीय कैडेट स्कोर में भी प्रमाण पत्र हासिल किया हो। बाकी यहाँ पे एज बताई गई है अठारह से चालीस वर्ष बोला गया है और यहाँ पे आपको अपर एज में भी छूट है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि पांच साल किसी में तीन साल यहाँ पे छूट आपको बताई गई है। बाकी यहाँ पे फ्रेंड्स और आरक्षण के बारे में बताया कि आप एक बार जरूर पढ़ेंगे अगर आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करते हैं और इंटरेस्टेड है तो। अब यहाँ पे आपको चयन का आधार बताया गया कि लिखित परीक्षा यहाँ पे होंगे, जो कि यहाँ पे परीक्षा का योजना बताया गया। सामान्य हिंदी से 25 प्रश्न, 25 मार्क्स के, गणित से 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के, सामान्य ज्ञान से 25 और ग्राम्य समाज एवं विकास से 25 क्वेश्चन, जो कि दो घंटे के समय मिलेंगे आपको। 120 मिनट में 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के सॉल्व करने होंगे। बाकी यहाँ पे पाठ्यक्रम बोला गया सामान्य हिंदी गणित से, उसके बाद से सामान्य ज्ञान से कौन कौन से क्वेश्चन, मतलब किस किस विषय से क्वेश्चन आते हैं, ग्राम समाज विकास से कौन कौन से क्वेश्चन यहाँ पे आते हैं, आप यहाँ पे देख लेंगे। बाकी अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण निर्देश है, आप एक बार यहाँ पे जरूर पढ़ेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपने जानकारी ली कि उत्तर प्रदेश जो लेखापाल की वैकेंसी निकाली गई है उसके बारे में हमने यहाँ पे समझा, उसके Notification के बारे में समझा और कौन आवेदन कर सकता है ये भी मैंने आपको बता दिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको जानकारी अच्छी लगी। जानकारी अच्छी लगी वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।